Welcome all friends, आज हमारा टॉपिक है आपातकालीन उपबंध। क्या है दोस्तों आपातकालीन उपबंध, इसके बारे में चलिए जानते हैं विस्तार से। तो संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक आपातकालीन उपबंध के बारे में बताया गया है। यानी कि यहाँ पर दोस्तों क्या बताया है कि हमारा भारत का क्या है संविधान, संविधान के किस भाग में, भाग 18 में, और अनुच्छेद कहाँ से, तीन सौ बावन अनुच्छेद से लेकर 360 तक के अनुच्छेद में क्या वर्णन है, आपातकालीन उपबंध का वर्णन है। यानी कि भारत में जो आपातकाल तीन प्रकार के हैं, ये बाहरी युद्ध होने पर, आंतरिक युद्ध होने पर या दोनों के मतभेद होने पर कौन कौन सा आपातकाल लगाएगा, कौन लगा सकता आपातकाल और क्यों लगाता है। तो अनेक प्रकार के प्रश्न जो हैं जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर तीन सौ बावन से 360 तक आपातकालीन उपबंध बताए गए हैं हमारे संविधान के अनुच्छेदों में। आपातकाल के दौरान सभी राज्य केंद्र के पूर्ण नियंत्रण में आ जाता है। आपातकाल को तीन प्रकार में विभक्त किया गया है, यानी हमारी भारत में तीन प्रकार के आपातकाल किसी भी समय लागू किए जा सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपातकाल हैं जिसके लगने पर क्या होगा, राज्य है जो केंद्र के पूर्ण नियंत्रण में आ जाएगा। ठीक है, ये तो होगी एक फर्स्ट बात। दूसरी बात देखो, आपातकाल भारत में तीन भागों में बांटे गए हैं। तीन भाग कौन कौन से वो भी जानेंगे। तो आपातकाल किस समय लागू होंगे उसके सभी तथ्यों के बारे में चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले हमारे बात यहाँ पर हो रही है कि आपातकाल के तीन प्रकार बताए थे। तो चलिए आपातकाल के प्रकार। पहला प्रकार है युद्ध या बाह्य आक्रमण, यानी कि कोई युद्ध हो रहा है और जो बाहरी आक्रमण है यानी कि भारत है देश पर अगर पाकिस्तान आक्रमण करता है तो उस समय अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन लगेगा, जिससे देश पर आपातकाल स्थिति घोषित की जाएगी। दूसरा आपातकाल है राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता के कारण राष्ट्रपति शासन लगता है, यानी कि संवैधानिक विफलता यानी कि भारत में किस शासन चल रहा है, मान लो नरेंद्र मोदी बीजेपी का चल रहा है, तो अगर ये सरकार फेल हो जाए तो राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा, आपातकाल तीन सौ छप्पन, जिस पर राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा। प्रधानमंत्री के हाथों में फिर कुछ नहीं रहेगा। अगर पार्टी भी बिखर जाए तो सरकार बिखर जाए तो, तो फिर राष्ट्रपति के हाथ में वो शासन चला जाएगा। वित्तीय सहायता के कारण वित्त की सहायता अगर लगती है तो आपातकाल 360 को लगाया जाता है। 360 लगे कब लगेगा? 360 लगेगा वित्तीय स्थायित्व के कारण।
अब आपातकाल की घोषणा के प्रकार किस प्रकार घोषित किया जाना चाहिए, क्या है प्रकार, चलिए जानते हैं। राष्ट्रपति विभिन्न परियोजना को या परियोजनाएँ जारी कर सकता है। ये उपबंध उन्नीस में अड़तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया है। यानी कि आपातकाल की घोषणा के किस किस के प्रकार हैं, यानी कि राष्ट्रपति विभिन्न परियोजनाएँ जारी भी कर सकता है। ये उपबंध उन्नीस में अड़तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। कब हुआ था? उन्नीस में। कौन सा? अड़तीसवां संविधान संशोधन। जब घोषणा युद्ध या बाह्य आक्रमण के पर आधारित की जाती है, तब इसे बाह्य आपा या बाहर आपातकाल कहा जाता है। बाहर आपातकाल या बाह्य आपातकाल क्या है? जब युद्ध हो दोस्तों, बाह्य आक्रमण यानी कि दूसरे देश भारत पर आक्रमण करता है, तब दोस्तों ये बाहरी आपातकाल लगाया जाता है। जब घोषणा सशस्त्र विद्रोह के आधार पर की जाती है, तब इसे आंतरिक आपातकाल कहा जाता है। जब दोस्तों सशस्त्र विद्रोह देश के भीतर विद्रोह हो जाता है, सशस्त्र विद्रोह यानी शस्त्र से लेकर जो लड़ाइयाँ हो जाती है, उस समय भारत में आंतरिक आपातकाल की शक्ति लगाई जाएगी। आंतरिक गड़बड़ी को उन्नीस सौ अठहत्तर के चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सशस्त्र विद्रोह नाम रखा गया था। यानी कि दोस्तों आंतरिक गड़बड़ी पहले नाम था, उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत इसका नाम बदलकर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया था। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल को लिखित सिफारिश के बाद ही शासन लागू कर सकता है। दोस्तों राष्ट्रपति है वो क्या कर सकता है? मंत्रिमंडल को लिखित सिफारिश पहले देने पड़ेगी, उसके बाद ही आपातकाल लागू कर सकता है, वरना आपातकाल भारत में लागू नहीं हो सकता। उसका कारण क्या है, क्यों आपातकाल लगा रहे, वो सब स्थिति राष्ट्रपति को पहले जो लिखित रूप से मंत्रिमंडल को देनी होगी, उसके बाद आपातकाल लागू होगा। आपातकाल की घोषणा की एक माह के बाद दोनों सदनों द्वारा अनुमोदित हो जाना चाहिए, लेकिन संवैधानिक और वित्तीय संकट उसकी समय सीमा दो महीने के अंदर हो जानी चाहिए। यानी कि दोस्तों आपातकाल की घोषणा भारत में हुई है तो इसके घोषणा होने के एक माह के भीतर दोनों सदन है, लोकसभा और राज्यसभा, उसको अनुमोदन यानी उसको सूचना देनी चाहिए कि भारत में ये आंतरिक गड़बड़ी है जिसके कारण मैं आपातकाल लगा लगा रहा हूँ, मैं भारत का राष्ट्रपति हूँ, ये सब कुछ उसे लिख कर देना पड़ेगा और दोनों संसद जब उसे अनुमति देंगे तब ही वो आपातकाल आगे चलेगा, वरना एक महीने के भीतर उस आपातकाल को समाप्त कर दिया जाएगा। और अगर वित्तीय संकट है तो इसमें दो दो महीने का समय लग सकता है। अगर दोस्तों बाहर का संकट दिखाई देता है तो उसमें दो समय दो महीने का जो है आपातकाल लगने के भीतर भीतर राष्ट्रपति को जवाब देना होगा कि क्या प्रॉब्लम है। और अगर देश के अंदर किसी सीमा के लगाया है तो एक महीने के भीतर भारत के दोनों जो सदन है उनको बताना होगा कि किस कारण जो आपातकाल आपने लगाया है। अब देखो, आपातकाल की घोषणा लोकसभा के विघटन के समय ही की जाती है। दोनों सदन के अनुमोदन के बाद ये घोषणा और छह महीने तक रहती है। यानी कि दोस्तों, घोषणा करने के बाद अगर संसद के दोनों सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, ये मान लेते हैं कि हाँ भारत में वित्तीय आपातकाल है, तो ये दोस्तों जो आपातकाल लगा हुआ है वो दोस्तों छः महीने तक चलेगा। छः महीने के बाद उसकी आर्थिक स्थिति को देखने के बाद आपातकाल बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर लें और दोस्तों हमारे चैनल के अधिक से अधिक सपोर्ट करने की कोशिश करें। ओके, अगला आप देखते हैं, अगला है आ, जो आपातकालीन घोषणा की समाप्ति। अब आपातकाल घोषणा की समाप्ति कैसे होगी वो देख लेते हैं। राष्ट्रपति एक दूसरे उद्घोषणा पर आपातकालीन स्थिति को समाप्त कर सकता है बिना संसदीय अनुमोदन के। यानी कि दोस्तों जो आपातकालीन घोषणा की समाप्ति है वो किस प्रकार होगी कि राष्ट्रपति एक दूसरी एक दूसरी उद्घोषणा पर आपातकालीन स्थिति को समाप्त कर सकता है या बिनी बिना किसी भी जो संसदीय अनुमोदन के तरफ अपने आपातकालीन घोषणा की समाप्ति हो सकती है। अब देखो आपातकालीन स्थिति के क्या पड़ते हैं प्रभाव, प्रभाव के बारे में चलिए जानते हैं। तो प्रभाव सबसे पहला हो सकता है कि आपातकाल के दौरान केंद्र और राज्य के संबंधों पर प्रभाव पड़ता है। यानी कि आपातकाल लगा हुआ है तो दोस्तों इससे क्या होगा, केंद्र और राज्य दोनों के बीच में मतभेद हो सकता है, दोनों के संबंधों में प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि आपातकाल लगने के बाद राज्य के जो मुख्यमंत्री शासन होता है ना, उसकी स्वायत्तता खत्म हो जाती है और राज्य भी केंद्र के संपर्क में चला जाता है, यानी कि राष्ट्रपति शासन राज्यों पर भी लग जाता है और उसका प्रमुख राष्ट्रपति माना जाएगा। अब देखो दूसरी बात यह है कि लोकसभा और राज्य विधानसभा के कार्यकाल पर प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इसमें क्या पड़ेगा, लोकसभा क्या है, केंद्र सरकार के जो चुने जाने वाले मनोनीत सदस्य लोकसभा चलाते हैं और राज्य में जो विधायक विधायक जीतते हैं, जो मुख्यमंत्री को जिताते हैं, ठीक है, वे बैठते हैं राज्य विधानसभा में। तो अब क्या होगा कि लोकसभा के द्वारा जीता हुआ राष्ट्रपति शासन लगेगा तो राज्य विधानसभा विधानसभा के जो भी जितने भी सदस्य हैं उनको घर बैठना होगा कि उनकी कोई भी शासनकाल या उनका कोई भी काम नहीं होगा, क्योंकि राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। तो इसलिए इन दोनों के बीच में प्रभाव भी पड़ेगा ये। आगे देखो अधिकारों पर भी प्रभाव पड़ेगा, यानी कि अब राज्यों, यानी कि भारत के देखो उनतीस राज्य हैं, तो अब वापस अट्ठाईस राज्य हो गए, तो अब 28 के 28 राज्यों पर एक ही प्रभाव पड़ेगा। यहाँ यहाँ पर राजस्थान में मुख्यमंत्री चाहेगा वह प्रभाव पड़ेगा, गुजरात में देखो तो मुख्यमंत्री चाहेगा वह प्रभाव पड़ेगा, हिमाचल प्रदेश हमारे उत्तर प्रदेश में जहाँ पर भी जो हैं वही प्रभाव पड़ेगा। परंतु यहाँ पर अधिकांश देखा जाए दोस्तों तो अधिकारों का प्रभाव एक समान पड़ना शुरू हो जाएगा। अब देखो लोकसभा का कार्यकाल, लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल कैसे चलेगा वो एक महत्वपूर्ण तथ्य है। तो आपातकाल स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल पाँच साल से एक समय यानी एक वर्ष के लिए ज़्यादा बढ़ा सकता है। यानी कि दोस्तों आपातकाल लगा हुआ है तो दोस्तों लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है, पाँच वर्ष, इसे एक वर्ष बढ़ा दिया जाएगा, ये हमारे संविधान में लिखा हुआ है। लेकिन आपातकाल बंद होने के बाद ही ये स्थिति छः माह से ज़्यादा नहीं बढ़ सकती। अब अगर देखो पाँच साल का क्या लगा है? आपातकाल लगा है। पाँच साल एक महीने हो गए, इसको एक साल बढ़ाया, सौ साल हो गए, ठीक है। पाँच साल आपातकाल था, एक एक महीना ऊपर गया, यानी कि अब हो गए पाँच साल एक महीना। अब आपातकाल समाप्त हो चुका है तो छह माह के भीतर वोट करवाएगा, तो यानी कि पाँच साल सात महीने में नई सरकार बन सकती है। यानी अगर आपातकाल चलता है तो छह साल तक चल पाएगा, उसके बाद वोट करवाने ही पड़ेंगे। तो इस प्रकार भी एक प्रभाव पड़ेगा। पांचवी लोकसभा उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक का कार्यकाल दो बार यानी एक समय में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। दो बार एक समय में दोस्तों एक वर्ष के लिए इसका लोकसभा का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है और ये दो बार बढ़ाया सकता है, यानी कि दो वर्ष तक भी आसानी से बढ़ भी सकता है। ऐसी स्थिति में राज्य विधानसभा का भी कार्यकाल बढ़ाया जा सका है। राज्य विधानसभा के जितने भी सदस्य हैं लोकसभा के भीतर उनका भी कार्यकाल बढ़ेगा, क्योंकि जब तक आपातकाल लगा होगा तब तक वोट नहीं होंगे। अब मूल अधिकारों पर क्या प्रभाव पड़ेंगे आपातकाल के समय में? तो देखो, आपातकालीन स्थिति में राज्य अनुच्छेद 19 द्वारा समूल अधिकारों को कम करने और उन्हें हटाने के लिए कानून बनाया, बना सकता है। यानी कि उस अनुच्छेद समूल अधिकार है उनको कम भी कर सकता है, उसे हटाने का भी कानून आपातकाल के भीतर बनाया जा सकता है। आपातकाल समाप्ति के बाद अनुच्छेद 19 स्वयं पुनर्जीवित हो जाएगा और अनुच्छेद 19 जो दोस्तों है वो स्वतः जीवित हो जाएगा और भारत में वापस मूल अधिकार लग जाएंगे। यानी कि यहाँ पर देखा जाए तो देखो कि आपातकाल में के दौरान सब मूल अधिकारों को हटा सकता है राष्ट्रपति। जैसे ही आपातकाल समाप्त हुआ, ठीक है, तो समाप्त होने के बाद ये वापस मूल अधिकार जीवित हो जाएंगे, यानी वापस वही सह मूल अधिकार चलेंगे, उसे कोई हटा नहीं सकता। कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेदों के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन, केवल अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन है, जो अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ, अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ जो आपातकाल शक्ति में आता है, ये किससे है? ये संबंधित है जिसका राष्ट्रपति आदेश द्वारा निलंबन हो सकता है। राष्ट्रपति आदेश करे तो ये निलंबन भी इस आपातकाल के दौरान कर सकता है। ये आपातकाल के संबंधित अनुच्छेद है, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन क्या है? आपातकाल की घोषणा होने पर अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों को निलंबन कर सकता है और तथा तीन सौ उनसाठ मूल अधिकारों का निलंबन नहीं करता है, अपितु राष्ट्रपति ये शक्ति देता है कि वो मूल अधिकारों को निलंबन को लागू करे तो वो भी वहाँ पर लागू कर सकता है अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ को। अब अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन क्या कहता है? बाह्य आपातकाल के लागू होता है, लेकिन सशस्त्र विद्रोह में ये लागू नहीं होगा होता है, पर अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ दोनों पर ही लागू होगा। बाह्य विद्रोह होगा तो तीन सौ अट्ठावन, अगर केंद्र विद्रोह होगा तो तीन सौ अट्ठावन नहीं लगेगा। अगर अगर ऐसी स्थिति में तीन सौ उनसाठ दोनों में लग सकता है। बाहरी विद्रोह होने पर तीन सौ उनसाठ अनुच्छेद लगा सकते हैं और अगर बाहरी आक्रमण, अंदरूनी आक्रमण है तो भी तीन सौ उनसाठ अधिनियम लगा सकती है। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन संपूर्ण देश में लागू होता है, लेकिन अनुच्छेद तीन सौ साठ, तीन सौ उनसाठ संपूर्ण देश तथा किसी भी भाग में लागू होता है। इस तरह आपातकाल के अब तक तीन बार दोस्तों आपातकाल लगे हैं। तीन, उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन आक्रमण के दौरान कब लगा था? जो उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन आक्रमण हुआ था उस समय लगा था। 1965 में पाकिस्तान के विरुद्ध हुए युद्ध में आपातकाल जारी किया था, पाकिस्तान से विरुद्ध युद्ध हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के आक्रमण के समय ये जारी हुआ था आपातकाल। उन्नीस सौ पिचहत्तर में बाह्य आक्रमण सशस्त्र बलों द्वारा उत्पन्न, इसी में अधिकारों का दुरुपयोग के विरुद्ध में व्यापक विरोध भी हुआ था दोस्तों कि आपातकाल क्यों लगाया गया, तथा यही आपातकाल सबसे ज़्यादा विवादित था उन्नीस सौ पिचहत्तर में। उन्नीस सौ सतहत्तर में लोकसभा चुनाव में जनता दल की पार्टी बनी थी, तब उन्नीस सौ पिचहत्तर में के दुरुपयोग का पता लगाने के लिए शाह आयोग का गठन किया था, जो उन्नीस सौ पिचहत्तर में दोस्तों आपातकाल लगाया था। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी जीतते ही शाह आयोग के गठन किया था आपातकाल की जांच करने के लिए। ये सवाल कई बार पूछा जाता है, शाह आयोग का संबंध है, तो सही जवाब होगा आपातकाल का जांच करने के लिए उन्नीस सौ पिचहत्तर के आपातकाल का। इसी बात चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर लगाया गया, जिसमें आपातकाल अधिकारों के दुरुपयोगों को रोकने के लिए कई उपाय बताए हैं, जो चौवालीसवां संविधान संशोधन किया गया था, जिसमें उन्नीस सौ अठहत्तर में ये लगाया गया कि आपातकाल का दुरुपयोग कोई नहीं कर सकता। राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाने पर केंद्र राज्य को अपने नियंत्रण में ले लेता है, इसे ही राष्ट्रपति शासन कहते हैं। राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के भीतर है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। इसका देखो क्या होता है, राज्य में संवैधानिक तंत्र, ठीक है, विफल हो जाने पर ये दो चीज हुई, तब दोस्तों केंद्र क्या करेगा, राज्य को अपने नियंत्रण में ले लेगा। इसे क्या कहते हैं हम? राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन की समय अवधि क्या है? राष्ट्रपति शासन की घोषणा दो माह के भीतर ये दोनों सदनों द्वारा अनुमोदित हो जानी चाहिए। इस परिस्थितियों में राष्ट्रपति शासन छह माह तक चलता है। दोस्तों राष्ट्रपति शासन कितने माह तक चलता है? छह माह तक चलता है। इसकी घोषणा दो महीने के भीतर होती है। इसे तीन वर्ष के अवधि के लिए संसद में स्वीकृति प्रत्येक छह माह के लिए बढ़ाया जा सकता है। तीन वर्ष तक तो यह आपातकाल बढ़ाया जा सकता है, पर ऐसे नहीं कि तीन माह तक, तीन साल तक बढ़ा दो, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो इसे बढ़ाने के लिए हर छह छह महीने एक प्रस्ताव लाना पड़ेगा और दोस्तों इस प्रकार करने के बाद तीन माह तक ये आपातकाल बढ़ जाएगा, ठीक है।
राष्ट्रपति शासन के क्या परिणाम होते हैं? राष्ट्रपति राज्य सरकार के सारे कार्य अपने हाथों में ले लेती है, उसे अन्य अधिकारियों या कार्यकारी अधिकारियों की शक्तियाँ प्राप्त हो जाती हैं। इस समय राष्ट्रपति मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद को भंग भी कर सकता है। राज्य का राज्यपाल दोस्तों राष्ट्रपति के नाम पर राज्य चला सकता है। राज्यपाल राष्ट्रपति के नाम से दोस्तों जो है राज्य वो चला सकता है, जिसमें मुख्यमंत्री की जरूरत नहीं होगी। इस दौरान किसी भी प्राधिकारी द्वारा बनाया गया कानून राशन के पश्चात भी इसमें प्रभाव कर सकता है। राष्ट्रपति को इस स्थिति में उच्च न्यायालय की शक्तियाँ प्राप्त हो जाती है। किसको? राष्ट्रपति को कौन सी शक्तियाँ प्राप्त होगी? उच्च न्यायालय की शक्तियाँ राष्ट्रपति को आपातकाल में प्राप्त हो जाएगी। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग 1950 में अब तक लगभग 100 से अधिक बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है। यानी कि 350 से अब तक दोस्तों लगभग 100 से भी अधिक बार राष्ट्रपति शासन देश में लागू हो चुका है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संविधान का सबसे बड़ा विवादवश और आलोचनात्मक जो अनु, जो आपातकाल था, जो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का सबसे बड़ा विवादास्पद था। सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन दोस्तों पंजाब पर लगाया गया था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। कब लगाया गया था? पंजाब में। कहाँ लगाया गया था? पंजाब में। कब? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में राष्ट्रपति शासन सबसे पहले लगा था। उन्नीस सौ अट्ठासी में नागालैंड में, उन्नीस सौ नब्बे में कर्नाटक में, उन्नीस सौ इक्यानवे मेघालय में राष्ट्रपति शासन का वैध नहीं ठहराया गया, यानी कि राष्ट्रपति शासन लगाया गया पर यह किसी गलत फहमी के कारण लगाया गया था, इसे वैध शासन नहीं माना जाता। संविधान का मृत पत्र अनुच्छेद तीन सौ छप्पन को माना जाता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन को क्या कहते हैं? संविधान का मृत पत्र। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जा चुका है। वित्तीय आपातकाल का संबंध किससे है? अनुच्छेद 360 से वित्तीय आपातकाल का संबंध है। अनुमोदन वो समयावधि कितनी होती है? वित्तीय आपातकाल की घोषणा की तिथि दो माह के भीतर संसद की स्वीकृति मिलना अनिवार्य है। अगर वित्तीय आपातकाल लगा है तो दोस्तों संसद की स्वीकृति दो माह के भीतर लाना पड़ेगा, वरना ये आपातकाल विफल माना जाता है। ये वित्तीय घोषणा के दौरान लोकसभा विघटन हो जाती है। यह घोषणा पुनर् पुन जो पुनर्गठित लोकसभा का प्रथम बैठक तीस दिनों के तक प्रभावी रहेगी और पुनर्गठन होने पर दोस्तों तीस दिनों तक तीस दिनों तक इसकी बैठक चलेगी, फिर इसका निर्णय लिया जाता है। अब तक वित्तीय संकट एक भी बार घोषित नहीं हुआ है, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में वित्तीय संकट आया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में दोस्तों वित्तीय संकट आया था, अकाल पड़ा था, फिर भी दोस्तों ये जो है अब आपातकाल, वित्तीय आपातकाल लागू नहीं किया गया, देश में लागू नहीं हुआ। राष्ट्रपति शासन सबसे ज़्यादा केरल राज्य में नौ से ज़्यादा बार लगा चुका है। सबसे अधिक आपातकाल किस राज्य में लगा? केरल में। कितनी बार लगा है? नौ से भी ज़्यादा बार लगा है। आपातकालीन संबंधी महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में चलिए जान लेते हैं। अनुच्छेद तीन सौ बावन आपातकाल की घोषणा के संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ तिरपन दोस्तों आपातकाल के लागू होने पर प्रभाव है। अनुच्छेद तीन सौ चौपन आपातकाल की घोषणा जारी रहते राजस्व के वितरण से संबंधित प्रावधान को लागू करना है। अनुच्छेद तीन सौ है राज्य के बाहरी आक्रमण तथा आंतरिक सुरक्षा संबंधी संघ के कर्तव्य का संबंध करता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है दोस्तों, राज्य का संवैधानिक तंत्र की विफलता के संबंधित प्रावधान बताता है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तावन और तीन सौ छप्पन की जारी घोषणा के बाद तीन सौ सत्तावन में है, तीन सौ छप्पन के जारी होने के बाद विधायी शक्ति का प्रयोग अनुच्छेद तीन सौ सत्तावन करेगा। तीन सौ छप्पन लागू होने के बाद इसे लागू किया जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन आपातकाल में अनुच्छेद उन्नीस की उन्नीस की दोस्तों प्राविधानों का अध्ययन दोस्तों कहाँ मिलेगा? अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन में मिलेगा। अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ में आपातकाल के भाग तीन में प्रदत्त अधिकारों को लागू करना और इसे स्थगित करने का काम अनुच्छेद तीन सौ उनसाठ करता है। अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल के संबंधी जितने भी दोस्तों प्रावधान हैं वो अनुच्छेद तीन सौ साठ करेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं आपके साथ भास्कर राज, गुरुजी जी के स्टडी चैनल के साथ। और आप हमारे जो पॉलिटिकल बुक्स हैं वो ख़रीदना चाहते हैं तो हम आपको मनी जो ऑर्डर हैं उसके तहत आपको पहुंचा सकते हैं डाक के ज़रिए। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में बनाए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और आप कमेंट में बताइए हमारा ये वीडियो कैसा लगा। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें और वन जो सब्सक्राइब हैं जो लाइव सेशन के समय के रूप में आता ही हम लाइव सेशन भी जल्द ही शुरू करने वाले हैं। तो गुरुजी जी के स्टडी चैनल को दीजिए इजाज़त, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, फॉलो करें, सब कुछ करें। धन्यवाद।